भरतपुर क्या पता था कामा विधान सभा के लोगों को पीने के पाने के लिए तना संघर्ष भी करना पड़ेगा आज सामाजी कारेकर्ता विजे मिश्रा डंडोती लगाते हुए कस्वे के लाल दर्वादे से लेकर नगरपाली का होते हुए पंचेत समी की कुंके जहांपर प्रशासन ने रोपने का प्रयास किया जिसके बाद काफी समझाईश के बाद उन्हें पंचेत राज मंतरी रमेश मिणा से मिलने के अनुमती दे दी मिना मंत्री के सामने दंडोती लगाते हुए पहुचे और क्षेत्र की जिनसमस्या पानी के लिए हो रही परिशाने के बारे में अवगत कराया इस पर मंत्री महते ने 15 मई तक पाने उपलब्द कराने का अश्वासन दिया देखना ये है कि क्या सामाजिक कारे करता विजे मिश्रा की मेहनत तरंगलाती है या फिर कामा विधान सभा के लोगों को और भी करना पड़े का इंतिजा वार वार सिर्फ आस्वासन दिया जा रहा है अभी तक चंबन का पानी छेत्र को मुहिया नहीं कराया गया है जबकि भरतपुर जिले की कई विधान सभावों के ग्रामों तक पीने का चंबन का पानी मुचा दिया गया है लिक्त को लेकर के छेत्र की जनता ने कई बार पुच्चतकारियों और इप्वानी जन प्रतिनिदियों से निविधन किया है लेकिन सिर्फ अभी तक मात आस्वासन मिले है आज कामा में राजस्त्रम के राजमंत्री, पंचात राजमंत्री मीना जी द्वारा जन सुनवाई की गई जिसमें चंबल परियोजना को लेकर के हमने सरकार से डेंड बद करते हुए डेंडोती रहते हुए, सर और नाद रंगड़ते हुए प्राप्वण करिये कि छेत्र को चम्बर का पीने का पानी उपलब कराया जाए जिसको लेकर के पंचाती राजमंत्री जी ने आस्वासन दिया है कि 30 मही तक छेत्र की जंता को पीने का पानी उपलब करा दिया जाएगा उन्हों ने अपना नंछि στο य।